Hello friends, welcome to GK study. तो आज बात करने वाले हैं Himachal Pradesh पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक प्रेस नोट आया है, ठीक है, एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप समझ सकते हो उसके बारे में। और उससे पहले अगर आप पंचायत सेक्रेटरी की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि अब HPPSC ही कंडक्ट करवाएगा, उससे रिलेटेड आप अगर कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो बेस्ट प्राइस में Himachal Pradesh में, तो nine eight eight two zero six one zero two two पे हमें जो है वो व्हाट्सअप कर सकते हो, आपको डिटेल मिल जाएगी। अच्छा, प्रेस नोट की अगर बात करें तो ओटीआर के बारे में आप जानते होंगे, one time registration system HPPSC के द्वारा फॉलो किया जाता है। अब जिन्होंने कभी HPPSC का एग्जाम नहीं दिया है, जैसे आपने एचएस अलाइड वगैरह कोई नहीं भरा है, एनटी वगैरह, तो मैं आपको बता दूं कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन सिस्टम में यह होता है कि आप पहले से ही जो है वो रजिस्टर करके रखते हो और सारी इंफॉर्मेशन आपकी मांग ली जाती है, ताकि जब आप बाद में अप्लाई करो, ठीक है, आपको पता होगा जब आप लास्ट में अप्लाई करते हो, जैसे आप एचपी HPSSC में करते थे तो लास्ट में वेबसाइट जो है वो थोड़ी हैंग मारना शुरू हो जाती थी या फिर ओपन नहीं होती थी। तो इस चीज को कम करने के लिए वहां पर ओटीआरएस सिस्टम फॉलो किया जाता है। आपकी रजिस्ट्रेशन पहले से ही होती है और जैसे ही नोटिफिकेशन आउट होती है तो सिंपल से आपको फीस पे करनी पड़ती है और उसके बाद जो है वो आप अप्लाई कर पाते हो। यानी कि पूरी झंझट वो खत्म हो जाती है कि आपको दोबारा से फॉर्म भरना है, सब कुछ डिटेल एंटर करनी है, वो सारी चीजें वहां पर खत्म हो जाती है, फोटो अपलोड करनी है या वो चीजें करनी है। तो ये सारी चीजें जो है वो आपको ओटीआरएस जो है वो कम कर देता है। तो यहां पर यह बोला गया है कि ओटीआरएस जिन्होंने नहीं किया है वो करके रहिएगा, या फिर कोई अपडेट उसमें करनी है कि आपकी फोटो बहुत ज्यादा पुरानी हो गई, आपने ईमेल आईडी चेंज कर दिया है, आपने नंबर चेंज कर दिया है, तो वो सारी चीजें आपको जो है वो अपडेट करनी है, ठीक है। या फिर आपकी एजुकेशन कुछ चेंज हुई है, आपने एक्स्ट्रा एजुकेशन कुछ करी है, ठीक है, तो वो सारी चीजें आपको अपडेट करनी है। या फिर आपने ओटीआरएस ओटीआर सॉरी ठीक है नहीं किया है तो आप उसको भी जो है वो कर सकते हो, क्योंकि all the aspiring candidate who desire to apply against class one, class two और class three post being advertised very shortly are advised to register and create their profile if not create earlier. तो इसमें क्या बताया गया है कि अगर आप क्लास वन, क्लास टू जो कि पहले से होती थी, साथ साथ क्लास थ्री, अब आपको पता ही है कि मैक्सिमम जो मैक्सिमम क्या सारी ही जो क्लास थ्री की पोस्टें होंगी वो HPPSC कंडक्ट करवाएगा। तो अब पहले क्या होता था कि जो कैंडिडेट एचएसएनटी के लिए अप्लाई करते थे वो तो ओटीआर में जो है वो अप्लाई पहले ही रजिस्टर्ड करके रखते थे, बट जो HPSSC में ही एग्जाम देते थे उन्हीं के थ्रू, तो उन्होंने जो है वो रजिस्ट्रेशन नहीं किया था, तो उनको जो है वो यहां पर एडवाइस दी गई है कि आप एडवांस में जो है वो ओटीआर करके रखें अगर आप अप्लाई करोगे। ऑब्वियस सी बात है आप अप्लाई करोगे ही, और इसमें थोड़ा टाइम लगता है, तो आपको जब भी समय लगे, आज लगे कल लगे, आप जो है वो आराम से बैठकर इसमें सारे डॉक्यूमेंटेशन वगैरह सब कुछ स्कैन करके डालने पड़ते हैं, फोटो वगैरह, सिग्नेचर वगैरह, अपनी क्वालिफिकेशन वगैरह, इसको बैठकर जो है वो कर लीजिएगा, ताकि आपको आने वाले समय में जब भी, यहां पर लिखा गया है बहुत जल्दी जो है वो वेरी शॉर्टली आपकी एडवर्टाइज्ड जो है वो आ जाएगी, एडवर्टाइजमेंट वगैरह, तो आपको देर नहीं लगेगी उस चीज के लिए अप्लाई करने में, ठीक है। तो हर एक, अब आपको पता ही है कि हर एक एग्जाम जो है वो HPPSC कंडक्ट करवाएगा, तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो इस पर जो है वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। यहां पर OTR का लिंक दिया गया है, आपको इस पर क्लिक करना है। ये मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, ठीक है, पीडीएफ। तो आप पीडीएफ में ही जो है वो यहां पर क्लिक करके जो भी आपका स्टेप बाय स्टेप पूछेगा वो यहां पर अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है जी। कोई भी आपको दिक्कत होती है, यहां पर कुछ नंबर दिए गए हैं, आप इन पर जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं 10 से 5 बजे के बीच में, ठीक है। और बाकी जो भी अगर आपको कुछ समझ नहीं आता है इससे रिगार्डिंग कि किस तरीके से करना है, कैसे करना है, तो ट्यूटोरियल वीडियो भी यहां पर दी गई है, यहां पर क्लिक आप जो है वो कर सकते हैं। इससे आपको जो है वो ट्यूटोरियल वीडियो मिल जाएगी कि कैसे कैसे आपको फॉर्म को, मतलब जो भी इनका रजिस्ट्रेशन है उसका फॉर्म जो होता है उसको फिलअप करना है। बट ये करना नेसेसरी है। अगर आप ये सोचोगे कि एग्जाम के टाइम पे करेंगे तो ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो टाइम टेकिंग है। इसके बाद एक बार आप करके रख लोगे, फिर आपको कोई भी पोस्ट आने वाले समय में कभी भी आएगी उसमें जरूरत नहीं पड़ेगी इसको करने की। हाँ, अपडेट कर सकते हो आप, अपने फोटो चेंज करनी है या फिर आपने कुछ भी इंफॉर्मेशन चेंज करनी है वो कर सकते हो, और ध्यान से इंफॉर्मेशन को जो है वो फिल कीजिएगा। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट है। और ये अपडेट एक चीज आपको और भी बताता है कि भाई अब जो है वो वैकेंसीज आपकी आउट होने वाली है, तो इसलिए टाइम से करके जो है वो रखिएगा। तो मेरा काम था आप तक नोटिफिकेशन को पहुंचाना, आई होप आपको समझ आया होगा। आगे इसको जरूर पहुंचा दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।